सो, आप में से किसी एक ने, आप में से किसी सब्सक्राइबर ने मुझे एक वीडियो भेजा था, एक टेक्स्ट किया था कि आ, उसने नो लॉस स्ट्रैटेजी एक youtube पे देखा, ऑब्वियसली बात है, एंड वो उस, वो उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहा था एंड फिर भी he managed, he couldn't manage to make an cost to cost, he was in a loss every time he execute that trade, वो लॉस में चले जाते थे। तो उन्होंने उसका रीजन पूछा कि वहां पे तो उसने नो लॉस स्ट्रैटेजी बताया था, but every time I do it why it's showing losses, ठीक है। तो यही मैं आज बात करने वाला हूं और आप लोग जो लोग ये सोच के आओ कि नो लॉस स्ट्रैटेजी मिलेगा तो आप यहाँ पर वीडियो स्किप कर सकते हो। एंड प्रॉब्लम मैं इस वीडियो में किसी यूट्यूबर के बारे में या किसी वीडियो कंटेंट क्रिएटर को मैं डिफेम नहीं करना चाह रहा और ना ही उनको उनके बारे में कुछ बोल रहा हूँ, क्योंकि उस मैंने भी वो वीडियो देखा है एंड वो video is was fine but it was under condition and I don't know, आप लोग गलती उस क्रिएटर की नहीं है, गलती आप लोगों की है। गलती आप लोगों की क्या है कि आप लोग नो लॉस करके नो लॉस जहां देखते हो वहां पे आपकी व्यूज चली जाती। I have checked many videos जहां पे नो लॉस की स्ट्रैटेजीज जब मैं चेक कर रहा था तो वहां पे किसी की सिक्स लाख व्यूज, किसी के बारह lakh views and it was all, और उसके अदर वीडियोस पे कोई ज्यादा व्यूज नहीं थे बट नो लॉस स्ट्रैटेजीज के व्यूज बहुत ज्यादा थे। तो कोई भी क्रिएटर अगर आ, अपना एंगेजमेंट इंक्रीज करना चाहता तो आप वही वो बनाएगा जो पब्लिक चाहती है, ठीक है। तो आप किसी भी यूट्यूबर को अगर आप ब्लेम करते हो कि वो उसकी स्ट्रैटेजी नहीं चल रही है या ऐसा है नो लॉस बता के उसने मुझे ऐसा कर दिया वैसा कर दिया, वो इसीलिए बना रहा है क्योंकि आप इंगेज करो और आप इसीलिए इंगेज करो क्योंकि आप सर्च ही वो वो चीजें कर रहे हो। तो नो लॉस is not कि वो अगर उसने कोई क्रिएटर ने कोई स्ट्रैटेजी बताई है तो उसकी गलती नहीं है, गलती आप लोगों की, क्योंकि आप वो कंडीशन देखते ही नहीं हो कि उसने एक कंडीशन के अंडर में वो बताया, आपने बस टाइटल पढ़ा एंड it was fine. तो मैं सारी चीजें बात करूंगा, पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ कि स्ट्रैटेजी क्या थी। तो स्ट्रैटेजी वाज सिंपल कि it was actually a ratio spread, ठीक है, रेशियो स्प्रेड स्ट्रैटेजी था। तो उसने क्या किया था, उसने उस वीडियो में बताया था कि नेक्स्ट मंथ, यानी कि अभी जो चल रहा है, अभी जैसे मान लो मई चल रहा है, तो नेक्स्ट मंथ, नेक्स्ट मंथ की एक्सपायरी थर्टीएथ जून, तो थर्टीएथ जून को आपको क्या करना है, एट द मनी का एक बाई कर लेना है। एक तो इसमें आपको लिक्विडिटी का मे बी इशू हो सकता है, बट अगर अगर आपका वो भी एग्जीक्यूट हो जाता तो इट्स फाइन क्योंकि मंथली कॉन्ट्रैक्ट। और यहां से आपको पाँच सौ से छह सौ पॉइंट आपको क्या करना है, एक सेल कर देना है एंड दो लॉट करना है। वहां पे मैंने एक लॉट किया था और हम यहाँ पे दो लॉट करना है। तो it's kind of ratio spread हो जाता है क्योंकि आपने पाँच सौ रुपए दिए हैं एंड आपने दो सौ पचहत्तर इंटू टू आपने लिए हैं, यानी कि पाँच सौ पचास रुपए आपने लिए हैं, पाँच सौ रुपए दिए हैं, पाँच सौ पचास रुपए आपने लिए। तो ओवरऑल आपका पचास रुपए का तक का, मतलब आप जो नेट क्रेडिट ले रहे हो वो आप ले रहे हो दो सौ, दो हजार नौ सौ रुपए का, यानी कि तीन हजार रुपए का आप नेट क्रेडिट ले रहे हो। और यहाँ पे अगर आप देखो प्रोबेबिलिटी, प्रॉफिट और प्रोबेबिलिटी क्या है, एटी फोर परसेंट, और हाईएस्ट आप प्रॉफिट कितना कर सकते हो, थर्टी टू थाउजेंड। तो ये काफी आपको lucrative लगता है कि अरे यार इतना एटी फाइव परसेंट प्रोबेबिलिटी है और थर्टी टू थाउजेंड प्रॉफिट्स है, तो वो कितने अच्छी स्ट्रैटेजी है। और उस वीडियो में बताया गया था कि अगर इवन दो इसके नीचे जाता, ब्रेक इवन पॉइंट क्या है 15,800, करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा है सिक्सटीन थाउजेंड वन हंड्रेड, तो करीबन आपका 1200 के आसपास आपका इसका ये ब्रेक इवन है कि 1200 पॉइंट अगर नीचे जाएगा तभी आप लॉस करोगे। तो ऐसा नहीं है कि 1200 पॉइंट नीचे जाएगा तभी आप लॉस करोगे, इस ड्यूरिंग में भी आप लॉस कर सकते हो। ये आप हमेशा जब भी कोई भी स्ट्रैटेजिकल वीडियो देखो तो आप एक लॉजिक हमेशा दिमाग में रखा करो कि लॉजिकली वो सही है या नहीं है। क्योंकि अगर आप वो देख रहे हो कि आप जैसे मान लो ये ब्लू लाइन है, ब्लू लाइन आपको यहाँ पे जब भी स्ट्रैटेजी ऑप्स्ट्रा बनाते हो तो मैंने ऑप्स्ट्रा की एक वीडियो बना रखा है फुल डिटेल, आप वहां पे भी जाके देख सकते हो। एंड यहाँ पे देखो कि ये जो ब्लू लाइन है वो दिखाता है condition की मार्केट अगर इस प्राइस पे आता है तो आप क्या लॉस करोगे करंट सिनेरियो में, करंट विक्स के अकॉर्डिंग, करंट ये, ये रोज चेंज होते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे ये एक्सपायरी के नजदीक आएगा वैसे वैसे ये जो ब्लू लाइन है वो अंदर की तरफ आता जाएगा, यानी कि प्रॉफिट की तरफ जाता जाएगा। जैसे जैसे आप मान लो मार्केट यहीं पे हॉवर कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, और जैसे जैसे एक्सपायरी के नजदीक जाता जा रहा है, आज अगर मान लो एक मंथ बचा हुआ है एक्सपायरी को, कल बीस दिन बचेगा, कल पंद्रह दिन बचेगा, तो जैसे जैसे नजदीक आते जाएगा वैसे वैसे ये जो ऊपर की तरफ भागता है, और जितना दूर रहेगा एक्सपायरी से उतना नीचे ये रहता है। इसीलिए ये जो ब्लू लाइन है आपको हमेशा शो करेगा कि उसके अकॉर्डिंग अगर अभी अगर मार्केट जितना दूर है एक्सपायरी से उसके अकॉर्डिंग ये कितना लॉस, अगर यहाँ पे मार्केट मूव करता तो कितना लॉस दिखाएगा। तो ये आप क्लियर हो गया। अब इसको बताता हूँ कि उसने उस वीडियो में नो लॉस इसको कैसे क्रिएट किया गया कि मान लो कि यहाँ पे ऐसे इधर 500 पॉइंट यहाँ से नीचे जाता है, तो 500 पॉइंट अगर नीचे जाता तो क्या हो जाएगा इसका, ये किस प्राइस पे चला आएगा, इसका जो प्राइस हो जाएगा वो कितने से इन द मनी हो जाएगा, ये 500 से इन द मनी हो जाएगा, ठीक है। एंड जो यहाँ पे 600 का था यानी कि 16,500, तो 16,500 कितना तक का आउट ऑफ द मनी बचेगा, अगर 500 पॉइंट का मूवमेंट कर रहा है तो छह एक सौ पॉइंट तक का आ, आ, ये आउट ऑफ द मनी बनेगा। तो अब हम इसको देख लेते हैं, sixteen thousand, seventeen thousand one hundred, पाँच सौ, पाँच सौ तक का इन द मनी हो गया है, ठीक है। एंड 16,500 वो 100 तक का ओटीएम है अभी भी। तो अब इसकी प्राइस उन लोगों ने कैसे बताई वो मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि अभी थर्टीएथ जून है, तो जैसे मान लो उसने उस वीडियो में बताया था कि 20 डेज के बाद अगर ऐसा चीज होता, अगर एक्सपायरी में 20 डेज बचे हैं तो, तो 20 मतलब 20-25 दिन बचे हैं तो, तो इट्स काइंड ऑफ कि अगर अभी, अभी जो आप डेट देख सकते हो 3 मई चल रहा है, तो अभी के एक्सपायरी का हम लोग कॉन्ट्रैक्ट देख लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग उन, उन्होंने बताया था कि अगर ये मूवमेंट एक्सपायरी के आपने एग्जीक्यूट किया आज, और आज से अगर मान लो एक्सपायरी के आज ऑलमोस्ट आप ले लो कि एक डेढ़ महीने बाद क्या होगा, अगर एक डेढ़ महीने बाद ऐसा होता है तो, तो उसने ऐसा कुछ किया था कि इस मंथ का एक्सपायरी लिया और ये किया कि अब देख लेते हैं कि इसमें अगर 500 पॉइंट का मूवमेंट होता तो उस टाइम पे, तो अभी के अकॉर्डिंग इसमें क्या प्राइस आएगा। तो 17,100 है, तो 17,000 इसको 500 पॉइंट अगर नीचे आता है तो 17,600 के पॉइंट इसके करंट मार्केट प्राइस है एट द मनी से इन द मनी कितना पॉइंट, 500 पॉइंट नीचे है, ये हो गया 17,600। इसका प्राइस क्या चल रहा है 637। तो यहां से इन द मनी में क्या क्या चला जाएगा, पहले हम लोगों ने इसको बाई किया था कितना पे, आप अगर देखो तो बाई किया 492 पे, 492 पे, 492 पे हमने बाई किया और ये अभी चला गया है कितने पे, 6, अकॉर्डिंगली अगर इन द मनी 500 पॉइंट, अगर इन द मनी का स्ट्राइक प्राइस का क्या प्रीमियम चल रहा है 637, तो ये आ गया आपका 637। क्लियर है। अब यही बात है कि ये आउट ऑफ द मनी कितना था, 100 पॉइंट्स है, तो अभी करंट मार्केट के प्राइस के according out of the money 100 points पे कितना चल रहा है, 1 2, ठीक है, यहां से 50 50 100 307 चल रहा है। तो इसको हम लोगों ने सेल कितना पे किया था, 275 पे, तो ये हो गया आपका 275 एंड ये चला गया आपका 307। तो ये आपका हो गया करीबन 145 के अराउंड, 145 के अराउंड आपको प्रॉफिट हो रहा है। एंड इसका जो लॉस है वो आपको हो जाएगा 25 और 7 आपका हो गया 32, विच इज इंटू 2, क्योंकि दो लॉट है तो वो आपका हो गया 64। तो इवन दो आप कितने प्रॉफिट में अभी आप देख सकते हो 47 इधर एंड uh, um, 36 इधर, तो 47 प्लस 36 तो आप आराम से कितने 83 पॉइंट के आसपास प्रॉफिट में रहोगे। तो ये इस तरीके से आप नो लॉस स्ट्रैटेजी में अगर यहाँ पे भी चला आता है तो आप यहाँ पे जैसे ही आएगा तो आप बुक कर लो 83 पॉइंट पे, आप जैसे ही आया इतना पॉइंट आपको अगर प्रॉफिट मिल रहा है तो आप वैसे ही बुक कर लो। बट कंडीशन ये था, आप इस वीडियो में अगर आप वो देखोगे, बट मैं वीडियो में दिखाने वाला नहीं हूँ क्योंकि आ, फिर आप बोलोगे कि यार ये कॉपीराइट का इशू आ जाएगा, इसीलिए मैं नहीं आ, वो करूंगा। आप कोई भी सर्च कर सकते हो नो लॉस स्ट्रैटेजी पे, आप शायद आप लोगों ने, बहुत लोगों ने वो देखा भी होगा आ, क्योंकि 6 लाख व्यू है उस पर, 6 लाख इज नॉट लेस, ठीक है, 6 लाख व्यू है। तो कंडीशन उसमें क्लियर बताया गया है कि अगर वो 500 पॉइंट का मूवमेंट, उसमें तीनों सिनेरियो लिया गया है, तीन सिनेरियो भी लिया गया है कि अगर 500 पॉइंट का मूवमेंट होता है अपसाइड, अपसाइड अगर मूवमेंट होता है, नो मूवमेंट होता है अगर सेम प्राइस पे रहता है, एंड अगर 500 पॉइंट का नीचे मूवमेंट आता है तो, बट वो ऑल अंडर कंडीशन 20 दिन के एक्सपायरी से पहले, 20 डेज बिफोर, ठीक है, बिफोर 20 डेज। और आप एग्जीक्यूट कितने दिन पहले कर रहे हो, करीबन आप 45 टू 50 डेज पहले आप एग्जीक्यूट कर रहे हो। तो इतने दिन का जो गैप है, इतने दिन का 20 से 30 दिन का जो गैप है वो आपका कहाँ गया, मार्केट मूव करेगा तभी, या तो मार्केट इसी बीच में मूव करे तभी होगा, या अगर इस बीच में मार्केट वॉलेटाइल हो जाता है, काफी वॉलेटाइल हो जाता है, तो ऐसे सिचुएशन अगर अपर जाता है तो आपको कोई दिक्कत है ही नहीं, क्योंकि अपर साइड आप प्रॉफिट प्योर रहोगे। लेकिन अगर मान लो इस दिन इस इस बीच में अगर मार्केट इतना नीचे जाना शुरू हो जाता, काफी वॉलेटाइल हो जाता, तब आप लॉस करना शुरू करोगे। क्योंकि अगर इतना दिन का अगर आप गैप झेल लिए तो ऑलरेडी आप थीटा डी के बहुत एग्जीक्यूट कर पाओगे, बहुत आप ले लोगे थीटा डी, तो उसके लिए तो आप वैसे भी निश्चिंत रहोगे। अगर मान लो अगर इतना दिन का अगर आप होवर भी कर रहा है तो इतना आपको दिमाग लगाने की जरूरत है भी नहीं, वो ऐसे ही आपको थीटा, थीटा डी के दे देगा। बट इस बीच में अगर मार्केट इधर हो रहा है तो आप क्या करोगे? तो ये चीजें हैं कि आप जब भी कोई स्ट्रैटेजी देखते हो, जब भी कोई स्ट्रैटेजी आप youtube पे देखते हो तो आप कोशिश करो कि थोड़ा लॉजिक यूज करो यार, मतलब बिना लॉजिक के आप लोग ट्रेड करना शुरू कर देते हो कोई भी चीज, कोई भी स्ट्रैटेजी। तो लॉजिक हमेशा रखो कि एक लॉजिक रखो कि ये स्ट्रैटेजी जो है इसके पीछे का लॉजिक क्या है, इसके अंदर का कंडीशन क्या है, अंडर कंडीशन क्या इसने प्रोवाइड किया हुआ है। क्योंकि आप लोग और मैं भी अगर अपने youtube analytics में जाता हूं तो मैक्सिमम लोग सर्च करते हैं नो लॉस स्ट्रैटेजी। और ये नो लॉस स्ट्रैटेजी क्यों? क्योंकि दुनिया में कोई नो लॉस स्ट्रैटेजी है ही नहीं, unless until it is a arbitrage. Arbitrage ही होता है जो नो लॉस स्ट्रैटेजी होता है, और वो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना दूंगा, अगर आपको चाहिए तो वो भी आप कमेंट डाउन कर देना, मैं आर्बिट्राज के ऊपर वीडियो बना दूंगा। और आर्बिट्राज इतना इतना ये प्रोसेस होता है क्योंकि आप अगर एग्जीक्यूट कर भी दिए तो आप टैक्स से ज्यादा, टैक्स से ऊपर जितना भी प्रॉफिट बनाओगे आपको 0.1%, 0.2% इस काइंड का आपको प्रॉफिट मिलेगा। और इसको एग्जीक्यूट अच्छे प्रॉफिट के लिए आपको बहुत बड़ा कैपिटल चाहिए, बहुत बड़ा इन द सेंस कि आपको 10 लाख के कैपिटल पे आपको करीबन 10,000 का मंथली इनकम होगा, ऐसा ही इनकम आपको जनरेट होगा। It was it was kind like that कि एक हजार एक परसेंट मंथली इनकम में भी एक परसेंट या जीरो पॉइंट फाइव परसेंट ही मिले, एक परसेंट तो बहुत ज्यादा हो गया। तो नो लॉस में ऐसा कुछ होता है। तो अगर आपको आर्बिट्रेज करना है तो वो उस पर मैं वीडियो एक डेडिकेटेड बना दूंगा। बट नो लॉस दुनिया में कोई भी, अगर आप कोई भी ट्रेड कर रहे हो कहीं भी, नो लॉस स्ट्रैटेजी कहीं नहीं है। अगर नो लॉस स्ट्रैटेजी होता तो सारे लोग यूज कर रहे होते उस। तो चीजों को समझो, जब भी आप ट्रेड करते हो आप रैंडमली मत ट्रेड करो, कोई भी स्ट्रैटेजी आप यूज करते हो तो उसको सबसे पहले पेपर ट्रेड करो। और पेपर ट्रेड आपको कहाँ करना, वर्चुअल मनी से भी आप कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि नियो स्टॉक पे आप, मैंने ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बना रखा है पेपर ट्रेडिंग पे, तो आप वहां पे भी जाके आप एग्जीक्यूट करो, उस पे देखो आपके टैक्सेस कितने हो रहे हैं। एक और वीडियो देखा था जिसने आर्बिट्राज को ही नो लॉस स्ट्रैटेजी बता दिया, उसने सिंथेटिक फ्यूचर बनाया और उसके साथ फ्यूचर शॉर्ट कर दिया और बोल दिया कि ये हो गया, और उसमें कुछ प्रॉफिट बन रहे थे आपके मार्जिन रिक्वायरमेंट थी सेवेंटी टू एटी, एटी थाउजेंड और प्रॉफिट बन रहे थे तीन सौ चार सौ ऐसे, एक्सक्लूडिंग टैक्सेस, एक्सक्लूडिंग टैक्सेस। और लेग्स कितने थे, एक कॉल, एक पुट और एक फ्यूचर्स। तो तीन, तीन लेग्स थे, तीन लेग्स का आपको अगर मान लो पचास साठ रुपए भी ले रहे हो तो आप आराम से डेढ़ सौ रुपए तो ऐसे ही चला गया आपका, डेढ़ सौ रुपए तो आपका वैसे ही चला गया। और इसको आपको इतना प्रॉफिट लेने के लिए आपको एक्सपायरी तक, आपको एक्सपायरी तक होल्ड करना पड़ेगा। It means one month, one month में आप सत्तर अस्सी हजार पे मुश्किल से दो सौ रुपए अगर आपने सही प्राइस पे एग्जीक्यूट किया तो, अगर आप जो प्राइस पे डाल रहे हो उसी प्राइस पे आपका एग्जीक्यूट होता है, तो मार्केट ऑर्डर पे कर रहे हो या लिमिट ऑर्डर पे कर रहे हो सेम प्राइस पे होता है। अगर कोई बफर नहीं हो रहा है, कोई बफर नहीं मिल रहा है तो, तो ऐसा सिचुएशन आता है और उसको नो लॉस स्ट्रेटेजी में कन्वर्ट कर दिया और लोग पागल हो रहे हैं। तो आप क्लियर हो जाओ कि आपको कौन, कौन सा स्ट्रेटेजी करना है, और ये तो आप अपने दिमाग में क्लियर हटा ही दो, नो लॉस स्ट्रेटेजी करके कोई चीज नहीं होती, ऐसा कभी नहीं होता कि नो लॉस स्ट्रेटेजी आपको मिले। और जहां पे नो लॉस स्ट्रेटेजी होगा उसमें रिवॉर्ड इतने मिनिमल होंगे, इतने मिनिमल होंगे कि आप मतलब वो वर्थ ही नहीं होगा आपके लिए, ठीक है, वो वर्थ ही नहीं होगा। हाँ, अनलेस अनटिल आपके पास पांच करोड़ या दस करोड़ का आपका पोर्टफोलियो है तो, तो आप अगर मान लो पॉइंट फाइव परसेंट भी निकाल रहे हो तो आपके लिए बहुत ज्यादा है। मंथली अगर पॉइंट फाइव परसेंट भी निकाल रहे हो तो आपको लगेगा कि यार रिस्क फ्री तो इतना भी, बट ये है कि आप ऑन अ रिटेल बेसिस आपको नो लॉस कोई स्ट्रैटेजी नहीं होती। तो आप हमेशा ध्यान रखो कि आज से ये कर लो, और अपने दो, जो लोग नो लॉस के लिए ढूंढ रहे हैं उनको, उनको भी ये वीडियो दिखाओ और बोलो कि मतलब ये वर्थ नहीं है, आप अपना कैपिटल जो आप लॉस कर रहे हो वो तो लॉस कर ही रहे हो, प्लस आपका जो टाइम जा रहा है, आप जो इस टाइम में लर्न कर सकते थे वो आपका जा रहा है, आपका जो अप्रोच है वो गलत हो रहा है। तो आप अपने अप्रोच से भाग रहे हो, जो अप्रोच है, क्योंकि मैंने भी स्टार्टिंग में बहुत सारी गलती की थी जिससे मुझे अप्रोच सही करने में बहुत टाइम लग गया था। तो मेरा कहने का मतलब यही है, मेरे वीडियो बनाने का मतलब यही है कि आप जो भी कर रहे हो आप एक लॉजिक हमेशा दिमाग में रखो कि लॉजिकली वो सही है या नहीं, under which condition, under which condition, और जो भी स्ट्रैटेजी है उसको आप पहले एग्जीक्यूट करो, पेपर ट्रेड करो, फिर उसको आप ये करो। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। और, और मैं मना रहा हूँ कि मैं, मैं चाह रहा हूँ कि आप लोग आज के बाद नो लॉस स्ट्रैटेजी के लिए नहीं करोगे। जितने भी लोग आप देख रहे हो, दस लोग देख रहे हो, बीस लोग देख रहे हो, I don't know, but जितने भी लोग देख रहे हो कि उतने लोगों का मैं ये कोशिश करना चाह रहा हूँ कि ये एटलीस्ट आप अपना अप्रोच सही कर लो, ठीक है। तो और भी अगर आपको कोई वीडियोस किसी चीज के बारे में चाहिए तो आप मुझे कमेंट डाउन कर सकते हो, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। क्लियरिटी मैं चाहता हूँ क्योंकि आप ट्रेडर्स के लिए आप क्लियरिटी वे में आप एक अच्छे अप्रोच को, अच्छे अप्रोच के साथ आप ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट, ठीक है। तो till then thank you and happy trading.